आये महरानी कुंति का स्वागत है करन महरानी कुंति को मेरणी कुंति का संबोधित तो कुंति पुत्र हो नहीं कुंति पुत्र हो एक मा को परणाम देने की जरुवत नहीं है कि मा अपनी ओलाद को पहचानने में गलती नहीं कर सकति अच्छा है सुनिये कह दे यह सुथ पत्र तुम्हारा स्वागत करता है अच्छा और सम्मान करता है मेरी बात सुनिये कह दे करें सुनिये मेरी बात करें सुनिये मेरी बात इषिए्यक il कर दो हले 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 हो अरे हात जो परिणाम करे तुझे और ये राधा सुथ दानी तो मेरी भी सुनने करें कहिए अपने माता कहके बोले लाड ले खटके तेरी वाणी हो माता कहके बोले लाड ले खटके तेरी वाणी हो माता कहके बोले लाड ले खटके तेरी वाणी माता कहके बोले लाड ले खटके तेरी वाणी अरे में मामूली सूत पत्र तन के से कह बोले लाड ले खटके बोले खटके रही मन क्यूं हम दरदी दिखा रही यो भेद समझे ना याता दिल पेवारी छोट लगी मेरा फटा कल जा जाता दिल पेवारी छोट लगी मेरा फटा कल जाता पेल शरनीचा क्यों कर राख्या री शरनीचा क्यों कर राख्या तो तो पांडू की महरा नी पाता कहे के भोल लाड ले औंके तेरी वाणी हो पाता वेक्टे वोल लाड़ ले अनके तेरी वाडी तम बार बार कहती हो मिठे मिठे बई तम बार बार कहती हो कि मुझे माता कह के बोल ले खटके तरी वाणी मैं तुम्हें किस लिए माता कह दूँ मैं तुम्हें किस वहेप पे माता कह दू तम ने मा का कौन सा फर्ज मेरे साथ में अदा किया जो मैं तुम्हें मा का हूँ करेल मेरी बहुत बड़ी मजबूरी नहीं होगी जिस मजबूरी के कारण मैंने तुम्हें अपने आप से अलग कर दिया वरना कोई मा नहीं चाहेगी अपनी अउलाद को अपने से दूर करना मेरी बजबूरी थी करन महरानी कुंती तम्हारी आखों में ये नीर ये गम के आशू हाँ एक तरप तम्हारे आशूं को देख करके मेरा मनी भी पिगल रहा है मेरी बहवना भी उमर रही है और दूसरी तरफ मैं तुम्हें मा कहूं को कहूं कैसे क्यों कि तुम पंडू की महरानी हो पांचों पंडू की मा हो मैं तुम मामूली सा सूत पत्र हूं एक सूत पत्र की मा मारा निकुंती कैसे हो सकती है लेकिन मेरी बातो पे विश्वास करो तुमहें ये पताए कि मेरी मा कौन है, मेरी मा मां सुन एक मुझेmar मेरे पिटाया दी रख मेरे राधे ने गोब खिलाया राधा ना तू, राधा ना तू कुंदी सुत मने पेट भरके जाया और तेरी छापी फटी नहीं, तेरे पेरी छापी फटी नहीं तने क्यों कर मैं ठुक राया ख्वारी ने पेदा करके तू, गंगा बीच बहाया और तेरे जेशी आगे तलक रोप तेरे जेशी, आज तलक ना ते खाणी माता के के बोले लाडले, अटके तेरी वानी और तेरे जेशी तुम्मत्तिलव खात्तर इश्रिस्थेन याद दिलावने आई अपने दिल के टुकडेने में आज मनावन आई तुम्मेरे तिल पे चीरा देवने, मेरे तिल पे चीरा देवने, तुम्मक लगावने आई पाँचो पाँडव भाई तेरे में न्यू समझावन आई तुरिया मांग लिये क्या चाहिए दने, मांग लिये क्या चाहिए दने तु तो खोड़ बता परेशानी बस माता कहके बोल लाड ले, अटके तेरी वाणी माता कहके बोल लाड ले, अटके तेरी वाणी माता कहके बोल ले, अटके बोल ले, अटके तेरी वाणी मारानी कुंती, मेरे पास शूरे निकलने से पहले कोई आता है, तो वो कुछ न कुछ मांगने के लिए आता है जिसने भी तो में बेजा है, वो कोई छोटी मोटी चीज नहीं है इसलिए, सूरे निकलने से पहले आई हो, जो कुछ मांगना चाती हो, तिल खोल करके मांग सकती हो मैं तो मैं खोले दिल से के रहा हूँ, हाँ एक काम मैं जरूर एक काम नहीं करूँगा मैं क्या? क्या कि मैंने जीवन में बहुत कुछ किया है, और मैंने जीवन में जो मेरे घर पर आया हाँ मैंने उसका सम्मान किया है, और कैसे कैसे सम्मान किया है कैसे? सुनिए कह दे हुआ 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 है मने आज तरक अपने दरते कोई खाली ना लोटाया भीक गालते जोली में मने ये पल्ला फैलाया अभी तो तुम ये कह रही हो कि मैं अपने बेटे को लेने के लिए आई हुँ और मैंने जब इतनी बात कही कि आज तरक मैंने अपने दर से कोई खाली ना लोटाया तो जोली यहां जो मांगोगी तो वहीं मिलेगा मैं एक काम नहीं करेंगा कॉन सा मैं मर सकता हूं लेकिन एक काम नहीं करूंगा मारा नीकुट काम सा तमहारे आंशू देख करके मैं सब को देने के लिए त्यार हूँ लेकिन आशो नहीं अगर तुम जाने भी दोगी तो एक काम नहीं करूंगा मैं दुरियोधन का साथ न छोड़ू दुरियोधन का साथ न छोड़ू मांगले और बठाया मैं यहीं तो चाहती हूँ कि तु अपने पांचों भाईयों की तरफ से उस यूद्ध को करे चाहे शूर्य अपनी तपन छोड़ू दे चाहे शूर्य अपनी तपन छोड़ दे चाहे चंद्र में अपनी शीतलता त्याग दे चाहे हिमाले अपनी जगह छोड़ दे चहे गंगना नदी अपनी धारा का रुख मरदे लेकिन ये करन, ये करन मर सकता है, लेकिन मरते दम तक अपने परम में तर्यार दरियोधन का साथ नहीं छोड़ेगा करन मैं तुस्ते फिर से पूछना चाहती हूं कि मुझे इतना बता दे कि क्या तूस द्रियोधन का साथ छोड़ेगा या नहीं तो बस करन अगर तूस दरियोधन का साथ नहीं छोड़ना चाता तो तेरे पास मैं गुरू परशुराम के दिये हुए पांच बान है उन्हें मेरी जोली में डाल दे करन उन्हें मेरी जोली में डाल दे या तो मैं दरियोधन का साथ छोड़ने से इनकार कर दिया तो गुरू परशुराम के दिये हुए शक्ति वो दिये हुए बान तो मैं तुम्हारी जोली में डाल दे हुँ हाँ, सुर्य निकलने से पहले आई हूँ, और मैं वचन बद्ध हूँ कि सुर्य निकलने से पहले कोई आता है जो मांगता मैं वही देता हूँ, जाओ मैं रहनी कुंती ये सूत पुत्र करन, गुरु परशुराम की दी हुई सक्ति, गुरु परशुराम की दी हुए बान, आज मेरे परम मेत्री अर्द्रियों धन्ने हो सकता कि निद्धा बानों की सक्ति के कारण मझे अपनी सेना का सेना पती बनाया हो युद्ध करने से पहले इसे बानों के प्रियोक करने से पहले तुमने ये बान दान में मांग लिए तुमने अच्छा नहीं किया इतने दिन के बाद मेरे पेकिऊ दान मांचने आई हो, जिन बानी ओप्रान मांचने आई हो, जिन बानों का तो जिकर करन की तुम जान मांगने आई हो, करन की तुम जान मांगने आई हो, इस हम नहीं है करन, ये सच्चा ही नहीं है, उस दिन जनम देकर के गंगा नदी मैं बहा करके मार दिया, आज पांच वबानों को मांग करके, आज भी करन को तुमने जिन्दा मार दिया, लेकिन जाओ, मैं परन से नहीं हिलूंगा पांच वान तो मैं जो लिए में देता हूं मिंदर्यो धन का सार्क ना छोडू मांगले और बकाया मेरे बेटों की मेरे बेटों की जान बक्ष दे करते मन का चाहा मेरे बेटों की जान बक्ष दे करते मन का चाहा हरी कलमी उठा हर्या राम बेश ले ननवी उठा हर्या राम बेश ले लिख दे धर्म कहारी अस माता कहके बोल लाण ले खट के तेरी वानी हो माता कहके बोल लाण ले खट के तेरी वानी हो हाथ जोर परिनाम करे तुझे ये राधा सब दानी मुझे माता कहके बोल लाण ले खट के तेरी वानी माता कहके बोल लाण ले खट के तेरी वानी